science के 2022 में रेलवे द्वारा पूछे गए प्रश्न, जिसमें जो है आज आपका पहला प्रश्न है कि जिप्सम को गर्म करके एक रासायनिक यौगिक तैयार किया जाता है और यह एक सफ़ेद चूर्ण है और इसका उपयोग अग्निरोधी पदार्थ के रूप में किया जाता है। तो ये जो यौगिक है ये क्या है, इस कंपाउंड का नाम बताना है। तो देखिए जिप्सम को गर्म किया जाता है, जिप्सम क्या है, two C A S O four है और इसमें हाइड्रोजन की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, टू एच टू ओ। तो इसको जब गर्म किया जाएगा तो क्या होगा, इसमें जो एच टू ओ है यानी कि जल जो है वो खत्म हो जाएगा, तो आपका क्या बनेगा, C A S O four H two O, यहाँ टू लिख सकते हैं हम। और ये आपका चूंकि इससे तीन भाग जो है जल निकल चुका है तो ये आपका निकल के आ गया। सर ये क्या है, तो ये है आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस, ठीक है। और प्लास्टर ऑफ पेरिस का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है ये भी पूछा जाता है, तो आपके भवन के निर्माण में यानी घर में पुट्टियों में भी किया जाता है। साथ ही साथ जो आपका टूटी हड्डी होती है, हाथ टूटने पे, पैर टूटने पे जो प्लास्टर किया जाता है, ये वही प्लास्टर ऑफ पेरिस है। दांत में भी इस्तेमाल किया जाता है और मूर्ति, आजकल जो मूर्ति बने रहते हैं ना, वो भी प्लास्टर ऑफ पेरिस का भी बना रहता है, जो सफ़ेद मूर्ति आपको दिखती है। सही जवाब हो गया आपका ऑप्शन सी। चलिए दूसरा प्रश्न ये पूछ रहा है, देखिए प्रकाश से, ऑप्टिक्स से ये प्रश्न है कि किसी प्रति, किस प्रकार के प्रतिबिंब को पर्दे पे प्राप्त किया जा सकता है। तो आपको याद रखना है कि हमेशा जो है आपका ये जो है आपका वास्तविक और बड़ा प्रतिबिंब को प्राप्त किया जा सकता है, साथ ही साथ जो है आपका वास्तविक और छोटा प्रतिबिंब को भी प्राप्त किया जा सकता है, यानी कि वास्तविक प्रतिबिंब को ही पर्दे पे प्राप्त किया जाता है। तो पहले जो प्रश्न पूछा जाता था उसमें पूछा जाता था वास्तविक या आभासी, तो वास्तविक तो है ही, और यहाँ प्रश्न को घुमाने के लिए बड़ा और छोटा दे दिया गया है। तो सही जवाब हो जाएगा आपका जो है ऑप्शन सी। और यहाँ आप देख सकते हैं प्लेन मिरर जो समतल दर्पण हम लोग घरों में उपयोग करते हैं उसमें क्या होता है, आभासी प्रतिबिंब बनता है, वर्चुअल इमेज यानी कि आभासी प्रतिबिंब। और यहाँ हमें जब हम आंख से देखते हैं तो हमें यह एहसास होता है कि प्रतिबिंब जो है यहाँ है, लेकिन जबकि वस्तु यहाँ रहती है, जबकि प्रतिबिंब जो है आपका दर्पण के पीछे बनता है। तो ये क्या हो गया, आभासी प्रतिबिंब। और आभासी प्रतिबिंब हमेशा कैसा बनता है, सीधा बनता है, ठीक है। जबकि जो वास्तविक प्रतिबिंब रहता है वो हमेशा ही आपका जो है उल्टा बनता है। वास्तविक प्रतिबिंब कैसा बनता है, उल्टा। और वास्तविक प्रतिबिंब आपसे पूछा जाता है कि कैसे दर्पणों पे बनता है, तो याद रखिएगा कि ये हमेशा अवतल दर्पण, कनकेव मिरर, अवतल दर्पण एवं उत्तल लेंस पे बनता है। उत्तल लेंस एवं अवतल दर्पण, इन्हीं पे ही जो है आपका वास्तविक प्रतिबिंब बनता है। यहाँ आप देख सकते हैं अवतल दर्पण और ये जो है ऑब्जेक्ट है, ठीक है, और इसका प्रतिबिंब यहाँ बन बन रहा है। और देखिए ये थोड़ा बड़ा बन रहा है, रियल इमेज बन रहा है बड़ा, है ना। तो ये हो गया आपका वास्तविक प्रतिबिंब। सही जवाब आपका ऑप्शन सी हो गया। अब आपको समझ में आ गया होगा कि किस प्रकार के प्रतिबिंब को हम लोग पर्दे पे उतार सकते हैं। तीसरा प्रश्न है, किस यौगिक का उपयोग श्वेत श्याम फोटोग्राफी में किया जाता है? सर क्या है श्वेत श्याम फोटोग्राफी, है क्या? श्वेत मतलब हो गया व्हाइट, श्याम मतलब हो गया ब्लैक, यानी ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में किसका उपयोग किया जाता है? ये पहले उपयोग किया जाता था, आजकल ये बंद हो चुका है, लेकिन आपके 2022 में ये प्रश्न पूछा गया था। तो देखिए आपका जो है सिल्वर क्लोराइड, ठीक है, सिल्वर क्लोराइड जो है AgCl इसे लिखेंगे, AgCl, और सिल्वर ब्रोमाइड जो है AgBr।
इन दोनों का उपयोग जो है श्वेत श्याम फोटोग्राफी यानी ब्लैक एंड व्हाइट फोटो में किया जाता है। अच्छा, एक है सिल्वर आयोडाइड, क्या इसका नाम सुना है आपने? सिल्वर आयोडाइड कुछ याद आ रहा है क्या सुन के? देखिए अभी हाल कुछ दिन पहले क्या हुआ था कि चाइना ने कृत्रिम वर्षा की थी, तो कृत्रिम वर्षा के लिए किसका प्रयोग किया गया था? कि कृत्रिम वर्षा, ठीक है, तो ये जो कृत्रिम वर्षा है इसके लिए किसका उपयोग किया जाता है? सिल्वर आयोडाइड का उपयोग किया जाता है, ठीक है, ये वही सिल्वर आयोडाइड है, ठीक है, Agl, याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए, चौथा नंबर क्या पूछ रहा है कि एक धारावाही परिनालिका के लिए इनमें से कौन सा कथन सही है? धारावाही परिनालिका क्या होता है? देखिए ये जो है एक ट्यूब है परिनालिका, और इसमें धारा जो है विद्युत धारा फ्लो कर रही है, इसे विद्युत सोर्स से, इलेक्ट्रिक सोर्स से, बैटरी से कनेक्ट किया गया है। और ये के क्या है? स्विच है, जिसे कुंजी भी कहते हैं। तो जब स्विच को ऑन किया जाता है तो विद्युत धारावाही परिनालिका का उपयोग भीतर रखे स्टील की छड़, ये क्या है स्टील की छड़? एक मृद लोहा है यानी मुलायम लोहा है, उसे चुंबकित करने में किया जाता है। और ये जो है आपका क्लास टेंथ और ट्वेल्व में दोनों में है, पूछा गया है, और ये आपके एनसीईआरटी से लिया गया है ये प्रश्न। तो धारावाही परिनालिका के लिए कौन सा कथन सही है? चलिए देखते हैं। इसका उपयोग मृद लोहे के टुकड़े को चुंबकित करने के लिए किया जाता है, बिल्कुल सही बात है। और यह छड़ चुंबक की भांति कार्य करता है, ये जो है आपका छड़ चुंबक यानी रड मैग्नेट की तरह काम करता है। तो एक और दो दोनों सही हो गया। तो निम्नलिखित ऑप्शन में से किसमें एक और दो दोनों है? ऑप्शन सी में है, यानी एक और दो दोनों सही हो जाएगा। तो आपका तीन ऑटोमेटिक गलत हो गया, ठीक है। सही जवाब आपका ऑप्शन सी हो गया, इसमें हम क्लिक करेंगे। और ये परिनालिका को क्या कहते हैं? कहीं कहीं आपको सोलिनॉइड भी लिखा रहेगा, सोलिनॉइड, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। और चलिए अगला प्रश्न देखते हैं क्या पूछा जा रहा है। अच्छा देखिए, ये जो प्रश्न आपको करवाए जा रहे हैं तो आपको कोशिश करना है कि जैसे जैसे प्रश्न करवाए जा रहे हैं आपको इसको याद करते जाना है, प्रश्न को अच्छे से समझ लेना है ताकि आपको दोबारा रिवीजन की जरूरत ना पड़े। और रिवीजन भी करना हो तो आप PDF से कर सकते हैं। Puri Pathsala channel का लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया होगा और कमेंट सेक्शन में होगा, वहाँ से आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, वहाँ आपको इसका PDF मिल जाएगा। एड्स का रूप आप सभी जानते हैं क्या है, एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम है, एक्वायर्ड इम्यून डिफिशियंसी सिंड्रोम, उपार्जित प्रतिरक्षाहीनताजन्य सिंड्रोम भी कहते हैं। और एड्स किसके कारण होता है? तो ये याद रखिएगा रिट्रोवायरस, ठीक है, ये भी पूछा जाता है। रिट्रोवायरस के कारण एड्स होता है और इससे क्या फर्क पड़ता है? प्रतिरोधक क्षमता समाप्त हो जाती है इंसान की। और एड्स के उपचार के लिए किस कौन सा टेस्ट, मतलब एड्स के परीक्षण के लिए कौन सा टेस्ट है? तो एलिसा टेस्ट, ठीक है, ये परीक्षण एड्स का पता लगाने के लिए उपयोग किया जाता है एलिसा टेस्ट का। ये भी आपके एग्जाम में पूछा गया। न्यूलैंड साहब का अष्टक नियम केमिस्ट्री से प्रश्न है और केमिस्ट्री का पीरियोडिक टेबल का न्यूलैंड से बहुत सारे प्रश्न जो है 2022 के विभिन्न एग्जामों में रेलवे ने पूछा था। तो न्यूलैंड के अष्टक नियम का पहला तत्व क्या है बताइए। देखिए न्यूलैंड साहब ने हाइड्रोजन से शुरू किया था और लगभग छप्पन तत्व जो है, लगभग क्या छप्पन तत्व ही उस समय ज्ञात थे। तो पहला तत्व जो है आपका हाइड्रोजन और अंतिम तत्व क्या था, थोरियम था। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, पहला हाइड्रोजन दूसरा थोरियम। लेकिन इस न्यूलैंड का जो अष्टक नियम था इसकी एक खासियत थी कि ये जो था आपका सिर्फ कैल्शियम तक के लिए ही मान्य था, ठीक है, कैल्शियम तक लागू होता है अष्टक नियम।
दूसरा पॉइंट जो है अष्टक नियम जो है पूछा जाता है कि ये कहाँ से लिया गया था, तो ये संगीत के सुरों सुरों से लिया गया, संगीत के सुरों से ये नियम लिया गया है, अष्टक का नियम। तो ये दोनों ही पूछा गया संगीत के सुरों के आधार पर कौन सा नियम है, तो न्यूलैंड साहब का अष्टक नियम है और ये कैल्शियम तक ही लागू हुआ था, उसके बाद ये जो नियम है वो काम नहीं किया था। न्यूलैंड का अष्टक नियम है, सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए हाइड्रोजन से थोरियम तक। अच्छा देखिए सातवां प्रश्न क्या पूछ रहा है कि कौन सा जीव समूह पर्यावरण को स्वच्छ रखने में सहायक है। तो स्वच्छ कैसे रखिएगा, सफाई करके रखिएगा, पदार्थों को अपघटित करके रखिएगा, यानी कि मृत गले सड़े पदार्थों को पचा के। तो ये मृत सड़े गले पदार्थ जैसे सड़े हुए पेड़ पौधे, सड़े हुए जो है आपके जीव, उनका मृत शरीर, ये काम कौन करता है, तो ये काम जो है आपका जीवाणु करता है, ठीक है। और कवक जो है फंगाई, ये काम करता है और ये मृत जंतुओं पौधों अवशेषों का अपघटन करता है, ठीक है, और ये स्वच्छ रखने का काम करता है। सही जवाब हो गया आपका ऑप्शन डी। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर आठ पूछ रहा है कि गोलीय दर्पण के मुख्य अक्ष, मुख्य अक्ष के बारे में कौन सा कथन सत्य है। तो जो मुख्य अक्ष है, मेन एक्सेस है, उसके बारे में क्या कथन सत्य है, यहाँ आप देख सकते हैं ये गोलीय दर्पण अवतल दर्पण का भाग है और इसका जो बीच का भाग होता है इसे पोल यानी कि ध्रुव कहा जाता है। यहाँ दोनों जगह पर आप देख सकते हैं इसे पी द्वारा डिनोट किया गया है। बीच में जो सेंटर होता है उसे सेंटर ऑफ कर्वेचर, वक्रता केंद्र कहा जाता है और ये जो है आपका मुख्य अक्ष, ठीक है। तो ये आपका गोलीय दर्पण का भाग हो गया। फोकस जो है आपका गोलीय दर्पण के मुख्य अक्ष पे ही होता है, एफ द्वारा इसे डिनोट किया जाता है। तो ये हो गया गोलीय दर्पण की बेसिक जानकारी। अब आते हैं प्रश्न में। तो ये दर्पण पे अभिलंब होता है, क्या सही है? बिल्कुल सही है। आपका जो दर्पण है उस पर देखिए ये अभिलंब है, लंब है ना, दर्पण पे ये 90 डिग्री के आसपास कोण बना रहा है, 90 डिग्री के आसपास नहीं, 90 डिग्री ही कोण बना रहा है, अभिलंब है, ठीक है, दर्पण पे अभिलंब है। अच्छा, दूसरा जो है आपका पॉइंट है कि आपतन बिंदु हमेशा मुख्य अक्ष पे स्थित होता है, जरूरी नहीं है, और मुख्य फोकस हमेशा मुख्य अक्ष पे स्थित होता है। ये आपका फिक्स है कि फोकस जो है आपका, मैंने पहले भी बताया कि मुख्य अक्ष पे ही आपको देखने मिलता है। तो सही क्या हो जाएगा आपका, एक और तीन, ये दोनों सही है, एक और तीन दोनों जो है इस दर्पण के लिए सही हो जाएगा। अच्छा, उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण मध्य बिंदु को ध्रुव कहा जाता है, यानी ये उत्तल और अवतल दर्पण के लिए ही ये सभी गोलीय दर्पण मतलब क्या हो गया, उत्तल दर्पण या अवतल दर्पण, प्लेन मिरर नहीं होगा इसमें, समतल दर्पण नहीं होगा, तो उन दोनों के लिए ही ये नियम लागू होता है। नौवां प्रश्न पूछता है कि अकशेरुकी के यकृत कोशिकाओं में एस ई आर द्वारा कौन सा महत्वपूर्ण कार्य होता है, ठीक है। तो आपका एस ई आर द्वारा क्या होता है, तो एस ई आर है क्या, तो ये है स्मूथ, स्मूथ एस ई आर क्या है, स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, चिकनी अंतः प्रद्यापी जालिका। तो इसका फुल फॉर्म आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, पूछा नहीं जाता है नॉर्मली। इसका कार्य क्या होता है, तो ये जो है आपका औषधीय विषों का निर्विषीकरण करता है और ये जो है आपका यकृत का भाग है, मैं इसे थोड़ा बढ़ा दूं तो आप अच्छा से देख पाएंगे। इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो है आपका यकृत का भाग है, यहाँ आप देख सकते हैं राइबोसोम, और यही जो है आपका इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है, यकृत का भाग है। निर्विषीकरण यानी कि विष के प्रभाव को, यानी किसी चीज़ में अगर जहर हो तो उसे जहर को काटने के लिए इसी का इस्तेमाल किया जाता है, इसी ही आपका एस सी आर जो है बोला जाता है, ठीक है। तो आपका सही जवाब जो है इसका हो जाएगा अकशेरुकी पदार्थों का एसईआर द्वारा औषधीय और विषों का निर्वसीकरण के लिए उपयोग होता है। इसका शायद ऑप्शन यहाँ से हट गया है, ऑप्शन मैं एक बार देख लेता हूँ प्रश्न में क्या है और आपको बता दे रहा हूँ। ऑप्शन यही हो जाएगा इसका कि ये जो है हो गया आपका नौवां नंबर प्रश्न है, तो इसका ऑप्शन सही हो जाएगा आपका जो मैंने बोला औषधियाँ और विषों का निर्वसीकरण, ठीक है, विषों का निराविषीकरण के लिए, ठीक है, ये हो गया आपका एसईआर का काम। चलिए दसवां प्रश्न में आ जाते हैं। विद्युत मोटर का कौन सा भाग उसमें प्रवाहित धारा के प्रवाह की दिशा को उलट देता है? तो विद्युत मोटर में वो कौन सा भाग है जो कि उसके प्रवाहित धारा की दिशा को उलट देगा? तो ये जो है आपका एक्चुअली देखिए मोटर क्या होता है, वो होता है एसी, ठीक है, अल्टरनेटिव करंट उसमें फ्लो होता है। तो उसमें एक जो है आपका मोटर का ये जो भाग है, देखिए ये जो मैं एक ड्राइंग बना देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपका नॉर्थ पोल, इधर साउथ पोल होता है, नॉर्थ साउथ, और उसके बीच में ये जो है आपका घूमते रहता है, ठीक है। तो आपका विद्युत मोटर में ये जो भाग होता है ये ये क्या करता है, जैसे ही इसका चक्कर पूरा होता है तो ये इसको एसी से डीसी में बदल के करंट को यहाँ से फ्लो कराता है, डीसी करंट। हालांकि ये घूम रहा है, ये जो है आपका घूमते रहता है, तो अल्टरनेटिव करंट बनता है, लेकिन ये आपको जो है डीसी करंट प्रोवाइड करवाता है। और इसे क्या कहा जाता है, तो इसे कहा जाता है विभक्त वलय, ठीक है, स्प्लिट रिंग। स्प्लिट रिंग आपने पढ़ा होगा, विभक्त वलय जो है थोड़ा टिपिकल नाम हो जा रहा है स्प्लिट रिंग, क्योंकि ये जो रिंग है ये स्प्लिट होता है, आधा भाग इधर होता है आधा भाग इधर होता है, ये पूरी तरह से जुड़ा हुआ जो है नहीं होता, ये स्प्लिट रहता है, ठीक है, इसलिए इसे, इसे स्प्लिट रिंग भी कहते हैं, ठीक है। ये जो है कि आपका स्प्लिट रिंग, आधा भाग इधर रिंग का आधा भाग इधर। स्प्लिट रिंग जो है आपका डी एसी से डीसी बनाने के लिए काम आता है विद्युत मोटर में, ठीक है। और ये अर्धघूर्णन के बाद धारा के प्रवाह की एक्चुअली दिशा को बदल देता है और हमें डीसी धारा प्रवाहित होती है। और ये मोटर जो है आपका याद रखिएगा कि मोटर जो है आपका बाएं हाथ के नियम से जो है आपका काम करता है, फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम से काम करता है, फ्लेमिंग का बायां हाथ का नियम से मोटर काम करता है, बायां हाथ नियम। और दायां हाथ के नियम से सर क्या काम करता है, तो दायां हाथ के नियम से जो है आपका जनरेटर काम, काम करता है। दायां हाथ का नियम जो है इससे आपका जनरेटर काम करेगा, ठीक है, ये भी आपको याद रखना, फ्लेमिंग का दायां हाथ का नियम, फ्लेमिंग का दायां हाथ का नियम, ये दोनों आपके लिए हो गया इंपॉर्टेंट सवाल था और इससे बहुत सारे प्रश्न जो है आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो इंपॉर्टेंट है। अच्छा, ग्यारहवां प्रश्न पूछ रहा है कि बल्ब का फिलामेंट से प्राप्त करने के लिए अत्यंत पतला और लंबा बनाया जाता है, तो क्या प्राप्त करने के लिए, बल्ब का फिलामेंट से, बल्ब का फिलामेंट से उच्च प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए, क्योंकि रेजिस्टेंस जो है वो किसका प्रोपोर्शनल होता है, लेंथ का प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है, और एरिया के यूनिवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, यानी पतला कर दिया जाएगा, रेजिस्टेंस जो है आपका बढ़ेगा एरिया को कम करने से, साथ ही लेंथ को भी बढ़ा के उसका प्रतिरोध बढ़ाया जाता है, ताकि प्रतिरोध बड़ा हो, ज़्यादा हो तो वो हीट ज़्यादा होगा, हीट ज़्यादा होगा तो वो जो है आपका रोशनी उससे पैदा होगा, ठीक है। और ये करीब करीब तीन हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा तक इसका टेम्परेचर चला जाता है। और विद्युत मोटर का फिलामेंट में किसका उपयोग किया जाता है, तो टंगस्टन, ठीक है।
टंगस्टन का फिलामेंट बना जाता है, डब्लू द्वारा टंगस्टन को डिनोट किया जाता है और फिलामेंट को पतला और लंबा किया जाता है। और फिलामेंट का जलना जो है आपका विद्युत ऊर्जा का ऊष्मीय प्रभाव के पे काम करता है, H is equal to I square R T, heating effect पे काम करता है। तो ये भी आप जो है याद रखिएगा। चलिए बारहवां प्रश्न पूछ रहे हैं कि जब परमाणु क्रमांक और नाभिकीय आवेश तथा नाभिक और संयोजी इलेक्ट्रॉन के बीच आकर्षण बल, इसलिए लिथियम से परमाणु तक परमाणु त्रिज्या होता है। तो इसमें बहुत सारा जो है गैप दिया गया और इस तरह के प्रश्न को कर पाना बिना समझे काफ़ी मुश्किल है। तो आपको एक कॉन्सेप्ट दे रहा हूँ, ये कॉन्सेप्ट आप याद रखेंगे तो आपको कभी प्रॉब्लम नहीं होगा। देखिए ये आपके सामने एक पीरियोडिक टेबल है। तो पीरियोडिक टेबल में जो बाएं से दाएं जाते हैं, ठीक है, बाएं से जब दाएं जाते हैं तो क्या है, रेडियस यानी कि त्रिज्या घटेगी, त्रिज्या घटेगी इधर से बाएं से दाएं जाने पे, ठीक है। और ऊपर से नीचे जाने, नीचे से ऊपर जाने पे भी त्रिज्या घटेगी, नीचे से अगर ऊपर गए तो त्रिज्या घटेगी और ऊपर से नीचे आएंगे तो त्रिज्या बढ़ेगी, ठीक है। तो नीचे से ऊपर गए तो भी घटेगी, यानी देखिए ये कैसा हो गया, ये हो गया आपका ऐसे ऐसे, नीचे से भी ऊपर गए तो घटी और बाएं से दाएं भी गए तो घटी। बस ये आप याद रखिएगा, ऐसे अगर आप याद रखिएगा तो कन्फ्यूज़न होगा। और नॉर्मली सारे बुक में ऐसे ही दिया गया है कि ऊपर से नीचे आया तो बढ़ रहा है, लेकिन आप ये याद रखिए नीचे से ऊपर गया घटा, फिर बाएं से दाएं आया फिर घटा, ये आप याद रखिएगा, त्रिज्या जो है परमाणु की घटती है। बस इसी पे आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। सर क्या होगा, परमाणु क्रमांक बढ़ता है और नाभिकीय आवेश, नाभिकीय आवेश बढ़ता है तब नाभिक और संयोजी इलेक्ट्रॉन के बीच आकर्षण बल घटता है, ठीक है। परमाणु क्रमांक बढ़ रहा है, देखिए इधर से इधर आ रहे हैं ना, परमाणु क्रमांक बढ़ रहा है और आपका जो है नाभिकीय आवेश भी बढ़ रहा है, लेकिन त्रिज्या क्या हो रहा है, घट रहा है। तो ये कॉन्सेप्ट आपको याद रखना चाहिए और ये कॉन्सेप्ट अगर आप याद रखते हैं तो आप कोई भी प्रश्न कर पाइएगा। और अभी देखिए आपके एग्जाम में क्या हो रहा है कि डायरेक्ट प्रश्न नहीं पूछा जा रहा, देख रहे हैं ना आप, डायरेक्ट पूछ भी सकता था कि बाएं से दाएं गए या नीचे से ऊपर गए तो क्या हुआ, लेकिन यहाँ कितना घुमा के पूछा जा रहा है। तो कॉन्सेप्ट रखना बहुत ज़रूरी है। आप प्रश्नों को रट के सिर्फ या स्पीडी पढ़ के आपका एग्जाम निकालने में काफ़ी कठिनाई होगी, क्योंकि अच्छे लेवल के प्रश्न जो है कॉन्सेप्चुअल प्रश्न पूछे जा रहे हैं। एक धुएं से भरे कमरे में प्रवेश करने पर प्रकाश की एक बारीक किरण इनमें से किसके कारण दिखाई देती है? तो एक कमरा है, उसमें देखिएगा कि खिड़की के जंगले से टूट के प्रकाश की जो किरण आती है तो ये प्रकाशवान हो जाती है, मतलब हमें दिखता है। कोई भी अंधेरा कमरा में अगर प्रकाश का किरण हो तो हमें दिखता है, या टॉर्च आप जलाते हैं तो आपको धूल के कण के समान प्रकाश का कण दिखता है। ये क्यों होता है यही पूछा रहा। तो ये प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण होता है। प्रकीर्णन मतलब क्या होता है, देखिए हवा में जो है बहुत धूल कण मौजूद होते हैं, तो जब भी प्रकाश आती है तो ये धूल कणों से टकराती है और इसका बिखराव होता है। तो प्रकीर्णन का मतलब ही है बिखराव, बिखराव, प्रकाश का जो है बिखराव हो जाता है चारों तरफ। तो इसी के कारण जो है हमें धूल, प्रकाश की किरण दिखती है, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। और जो धूल कण है, जल के बूंदे हैं, उसके कारण ये हमें दिखने मिलती है। और तरंग दैर्ध्य जितना कम होगा प्रकीर्णन उतना ही अधिक होगा। मतलब क्या है सर, मतलब ये है कि ब्लू का जो है प्रकीर्णन बिखराव जो है ज़्यादा होगा।
ठीक है, प्रकीर्णन ब्लू का ज़्यादा होगा और लाल रंग का प्रकीर्णन क्या हो जाएगा, कम होगा। क्यों सर? क्योंकि ब्लू का जो है तरंग दैर्ध्य जो है वो कम है, जबकि लाल का तरंग दैर्ध्य ज़्यादा है और फ्रीक्वेंसी कम है। ब्लू का क्या कम है? तरंग दैर्ध्य कम है। लाल का क्या कम है? लाल का क्या ज़्यादा है? लाल का तरंग दैर्घ्य ज़्यादा है, ठीक है, ये याद रखिएगा। और इसलिए सिग्नलों में लाल रंग का इस्तेमाल किया जाता है ताकि इसका प्रकीर्णन कम होगा। तो कम होगा तो क्या होगा? बिखराव कम होगा। बिखराव कम होगा तो क्या होगा? दूर तक जो है लाल रंग आपका यात्रा कर पाती है, दूर तक दिखाई देती है, ठीक है। इसी कारण जो है आपका सिग्नल में रेड कलर का उपयोग किया जाता है। फॉग के दिनों में भी लाल रंग दूर तक दिखाई दे सकती है, जबकि ब्लू रंग जो है आप हमारे आंखों में चुभता है, इसका प्रकीर्णन ज़्यादा होता है और ये दूर तक नहीं जा पाती। सही जवाब हो गया आपका ऑप्शन ए, आपका बिल्कुल सही जवाब हो गया। अच्छा, सूर्योदय और सूर्यास्त के समय जो सूर्य लाल दिखाई देता है ये भी इसी के कारण होता है, ये भी आप याद रखिए। सूर्योदय या सूर्यास्त में सूर्य का लाल दिखाई देना भी इसी का कारण होता है। सूर्य का लाल दिखना किसके कारण? प्रकीर्णन के कारण होता है, ये आप याद रखिएगा। और आकाश का रंग नीला भी इसी कारण से होता है, ठीक है। आकाश का रंग नीला भी आपका इसी के कारण होता है, रंग नीला इसी कारण से हो गया, प्रकीर्णन के ही कारण होता है। चलिए ये दोनों पॉइंट इंपॉर्टेंट हो गया, तेरह का सही जवाब हो गया आपका ऑप्शन ए। चलिए चौदह पे आते हैं। कौन सा श्वसन तंत्र का भाग वायु के प्रवाह को बिखेरने से रोकता है? तो वायु का जो प्रवाह हो रहा है वो बिखर नहीं रहा, तो श्वसन तंत्र का कौन सा भाग है? ये देखिए मानव का गला है, ठीक है, तो हमारे गला में ये मौजूद है और ये रिंग्स होते हैं इस तरह के, ठीक है, और इसे क्या बोलते हैं? छल्ले, उपस्थित के छल्ले जो होते हैं, ये रिंग्स जो होते हैं वो जो है आपका हवा का बिखराव को बिखरने से रोकता है। रिंग्स ऑफ कार्टिलेज, उपस्थित के छल्ले इसे या फिर रिंग्स ऑफ कार्टिलेज बोला जाता है, रिंग्स ऑफ कार्टिलेज, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा, इस तरह का दिखता है। देखिए प्रश्न को आप याद रखिएगा, रट लीजिएगा तो नहीं समझ में आएगा, और इस तरह से अगर आप इमेज देखते हैं तो इसलिए ये आपको लंबे समय तक याद रहता है, क्योंकि आप अपने दिमाग में एक इमेज बना लेते हैं और उससे इस प्रश्न को जोड़ देते हैं, तो ये आपको लंबे समय याद रहेगा। PDF जरूर आप पढ़ें, PDF डाउनलोड करके, और जब देखेंगे तो आपको एग्जाम में जब प्रश्न मिलेगा तो आपको ये इमेज जो है याद आएगा और आप बिल्कुल सही जवाब पे वहाँ पे टिक कर पाइएगा। अच्छा, एक पत्ती के अनुप्रस्थ काट में निम्नलिखित चित्र का अध्ययन करें अब बताएं कि कौन सा सही है। तो पहला क्या है भाई, ये पूछ रहा है आपका। तो आपको जो पहला है, ये जो पार्ट है इस पत्ती में आपको देखने मिलेगा, ये क्या है? ये है ऊपरी अधिचर्म। ऊपरी अधिचर्म मतलब क्या है सर? देखिए सबसे ऊपरी त्वचा का भाग जो है ऊपरी अधिचर्म इसे बोला जाता है, ठीक है। ये पत्तियों में देखने मिलता है। और ये देखिए ये इस टाइप का डिजाइन है, क्या है आपका, ये चौखट टाइप का डिजाइन है, आयताकार डिजाइन है। तो ये क्या मजबूत कोशिका का होता है, ठीक है। तो एपिडर्मिस ऊपरी भाग जो है आपका मजबूत कोशिका का होता है, इसे ऊपरी अधिचर्म बोला जाता है, एपिडर्मिस बोला जाता है। सेकंड क्या है, बाह्य त्वचा है, ठीक है। सेकंड नंबर जो है ये बाह्य त्वचा का भाग है, ठीक है, बाहर की त्वचा का भाग है। और तीसरा क्या है आपका, ये ये है रक्षा कोशिका। क्या है सर? रक्षा कोशिका, रक्षा करने वाली कोशिका। और ये क्या हो गया आपका, बाह्य चर्मरा का भाग हो गया, बाह्य त्वचा। कहाँ गया? बाह्य त्वचा, अच्छा, आपका चार नंबर क्या है? चार नंबर जो है वायु अवकाश है, ये सभी जो है आपके वायु अवकाश है। अब पाँच नंबर क्या है? ये आपका क्लोरोफिल है, यानी कि हरित लवक, हरित लवक, ठीक है, क्लोरोफिल। सही जवाब आपका क्या आ जाएगा इसमें? सही जवाब जो है आपका ऑप्शन सी आ जाएगा। ये आपको इसमें एक्सप्लेन किया गया है, ठीक है दोस्तों। तो आज के प्रश्न को यहाँ तक ही रखते हैं। हम डोज जो है फिर धीरे धीरे आपका बढ़ाते रहेंगे और जो है आपको फिर से जल्द ही मिलेंगे सेकंड क्लास में। और आपका जो जैसे मैंने बोला था कि आपको वीडियो के अंत में बताऊंगा कि, कि आपकी वैकेंसी कब आने वाली है, तो देखिए बताया जा रहा है यहाँ पे कि आपका फरवरी में, जनवरी के लास्ट में और फरवरी के फर्स्ट वीक में जो है आपको आपका एएलपी और टेक्नीशियन की भर्ती देखने को मिलने की बहुत ज़्यादा संभावना है, एलपी और टेक्नीशियन की। क्योंकि क्या होता है कि हर डिपार्टमेंट से जो जो है उनका रिक्वायरमेंट मांगा जाता है कि आपको कितने लोगों की ज़रूरत है, तो वो यहाँ से भेजा जा चुका है और आपका टेक्नीशियन का जितना ज़रूरत है, एलपी का ज़रूरत था, वो जो है आपका हर बोर्ड में पहुँच चुका है। तो आपको जो है 2024 में इलेक्शन भी होना है, तो आपको जो है ये जनवरी के लास्ट और फरवरी तक में तो श्योर देखने को मिलने की पूरी संभावना है। तो पूरे मन लगा के तैयारी करते रहिए, PDF जरूर डाउनलोड कीजिए, रिवीजन कीजिए। साइंस अच्छा खासा पूछा जा रहा है, तो आप उसमें कोई भी गलती या फिर चूक की संभावना ना रखें। तो चलिए, वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कर दें और शेयर जरूर करें दोस्तों के साथ, ठीक है, ताकि सबको इसका फ़ायदा मिल सके। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।